यार मुझे लग रहा है कि ना सरकारी गाय का वीडियो है शायद बेनिफिट वाला, वहाँ से शायद मुझे कुछ आइडिया मिल जाएगा, मुझे वीडियो ज़रूर देखना। यार एमटीएस के अंदर फाइनल सिलेक्शन तो हो गया है क्या, लेकिन वो कुछ बेनिफिट है क्या? क्या इसमें कोई ट्रेनिंग हो, लोड कैसा है इसके अंदर यार? मतलब क्या मुझे पूरा टाइम वहाँ पे अवेलेबल, क्या सैटरडे संडे को भी जाना पड़ता है क्या? और हॉलीडे मिल पाएँगे या नहीं मिल पाएँगे आगे तैयारी के लिए यार? क्या मैं इसके अंदर ज्वाइन करूँ या ना करूँ? <laughs> जी हाँ, बिल्कुल आप एकदम सही प्लेटफॉर्म पर हैं, the Sarkari Guy. आपके जितने भी डाउट्स हैं या कोई भी <clears throat> जो आपको कुछ भी लगा हो, आपने कहीं से भी कुछ भी सुना हो, तो उसी के रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाई है, that is benefits of doing MTS job. तो ये वीडियो को एंड तक देखिए मेरे साथ। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Hey guys, what's up, this is your the Sarkari Guy. जैसा कि आपने वीडियो के टाइटल में देख लिया होगा, benefits of doing an MTS job. तो ये सारे के सारे पॉइंट्स मैंने खुद नोटिस किए हैं एंड ये खुद मैंने लिखे हैं इसके ऊपर। तो मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट इस वीडियो के अंदर समझाऊँगा कि क्या-क्या बेनिफिट होते हैं, क्या आपको जॉब करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या इसके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार ही आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नीचे बटन होगा उसको प्रेस कर देना, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना for to get the latest notification. And, uh, मैंने देखा ट्रेंड के अंदर कि mostly people are not subscribing to the channel, so please subscribe it if you really like the video and if you really find it informative then do subscribe it. Future में भी ऐसे कई सारी सीरीज़ मैं लेकर आऊँगा, सी डी एस के बारे में भी, एफ कैट के बारे में भी, जो भी मैंने एग्जाम निकाले हैं, या दिल्ली फॉरेस्ट गार्ड भी मैंने अभी हाल फिलहाल में ही दिया था, तो और भी कई तरह के एग्ज़ाम हैं यार। तो मैं कंटेंट की कोई कमी नहीं होने दूंगा और सारा का सारा इंफोटेनमेंट होने वाला है, एकदम एकदम clear H D plus infotainment. तो सारा का सारा एकदम ऐसे ही रहेगा, एकदम क्लियर। एंड, uh, मेरा सेम नेम है the Sarkari Guy के नाम से, इंस्टाग्राम पे आप चाहे तो वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो बिना देरी करे वीडियो को शुरू करते हैं बेनिफिट्स के बारे में, चलिए आगे बढ़ते हैं। So hey guys, this video will be going to very very informative. So पहले पहला पॉइंट से हम स्टार्ट करते हैं, that is benefits of MTS। इस वीडियो के अंदर मैंने खुद हैंड पिक लिखे हैं अपने पॉइंट्स जो मैंने छः महीने के अंदर फेस किया या उससे पहले भी जितना मैंने स्टडी किया था इसके बारे में कि क्या कितना टाइम मिलेगा, क्या है क्या नहीं है, क्या इसके बेनिफिट्स हैं। मतलब हर चीज़ का कुछ ना कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट होता है, तो इसके भी कई सारे पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं, तो मैं इस वीडियो के अंदर वही आपके सामने लेकर आऊँगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं आगे, benefits of MTS। So this is your slide number one regarding benefits of MTS, that whether you आपका वर्कलोड होगा या नहीं होगा और क्या काम है क्या नहीं है, कई सारे डाउट्स होंगे ना, तो आगे आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे स्वाइप करते हैं। सो Point number one, that is it is a tenth base exam, anyone can apply. तो यूजुअली हर बंदा इंडिया के अंदर टेंथ पास तो होता ही है एंड इसका मिनिमम एज रिक्वायरमेंट इज़ एटीन। कोई भी आपने जॉब करनी तो minimum age requirement is eighteen only. तो आप अट्ठारह के तो हो ही जाते हैं ट्वेल्थ पास करते करते, तो आप टेंथ के बेस पे या ट्वेल्थ के बेस पे आप सी एच एस एल अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ आप एम टी एस भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें भी आपका सिलेक्शन होता है, it's well and good. So ये इस बेस पे आप आ जा सकते हैं इस जॉब के अंदर। Tenth base is a very very minimal qualification as per what I believe. इससे कम तो क्वालिफिकेशन होना नहीं चाहिए, होना नहीं चाहिए किसी एग्जाम का। तो ये इसका पहला गुड क्राइटेरिया है कि आपने टेंथ पास करी और आप इस एग्ज़ाम को अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी भाई बंधु या कुछ भी कोई बंदा कहीं से भी बिलोंग करता हो तो बड़े ही आसानी से इसे अप्लाई कर सकता है। Tenth, you just need to be a matriculate, that's it. तो this is your point number one. Now coming to your point number two, that is single paper. ये एक बहुत बड़ी बात हो जाती है आज के टाइम पे। अगर आप सी जी एल देते हैं, अभी तो खैर ठीक हो गया, वरना पहले तो आपके चार चार टीयर थे। पहले पेपर वन दो, क्वालिफाई करो प्री, एंड then mains के अंदर दो पेपर दो, उसके बाद फिर डिस्क्रिप्टिव दो, फिर टाइपिंग दो। चार चार टीयर होने के बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होता है। एम टी एस की खास बात यह है कि आपको एक सिंगल पेपर के बेस पे आपका सिलेक्शन हो जाता है। Just one paper, tier one जो होता है, सेम एस एस सी पैटर्न होता है, नाइन्टी मिनट्स होते हैं, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होते हैं, वो आपने करने होते हैं। पिछले टाइम जो दो हज़ार सत्रह के टाइम पे एम टी एस होता है उसमें थोड़ा पैटर्न डिफरेंट था, बट अब सेम ही चल रहा है। दो हज़ार उन्नीस में भी सेम है, बीस में भी और इक्कीस वाले में भी, तीनों में सेम पैटर्न है, ninety minutes and your hundred question, that's it. And तीनों के अंदर सेम बात है, टीयर टू आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, that is your descriptive. बस हल्का सा चेंज ये आया है टीयर टू में इस बार कि आपको दोनों क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं इस बार, जैसा कि आप सी एच एस एल में या सी जी एल में करते हैं, same as it is, twenty five twenty five marks each, but that is just for your qualifying in nature, just qualifying in nature. मतलब आपको खाली गुड हैंड राइटिंग में लिख कर आना, you will qualify, that's it. And tier one the single paper based exam. And maybe possible कि फ्यूचर के अंदर भी इसमें भी कुछ चेंज आ जाए, क्योंकि, क्योंकि सी एच एस एल के अंदर से डिस्क्रिप्टिव हट गया है, मे बी पॉसिबल कि आने वाले टाइम के अंदर नेक्स्ट एम टी एस की नोटिफिकेशन के अंदर एम टी एस और सी एच एस एल से भी हट जाए। We don't know, but we just assumption. Now this is your point number two, single paper. Now coming towards your point number three. Point number क्या कहता है? नो ट्रेनिंग। ये एक मेजर पॉइंट था यार, मतलब, अ, कि मेरा अगर मैंने पेपर दिया था, निकल गया था एंड ज्वाइन करने का, तो इसमें कोई ट्रेनिंग नहीं है। ट्रेनिंग से क्या रहता है कि आपको मतलब कुछ इसमें ऐसा कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है कि यार ये क-, आना चाहिए आपको, फाइल वर्क वगैरह, ऐसा कुछ नहीं है। Normal you just qualify the exam and you just simply you can go and join the office. आपको ऐसा कुछ भी समझने की ज़रूरत नहीं है। There is no training in this job, nothing like anything else.
No training, it saves your time. अगर आप कोई भी एग्ज़ाम आगे फ्यूचर के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो it's literally saves your time. मतलब आपको वो उसमें कुछ सीखने का है ही नहीं यार। It's simply just you need to go and dispatch the डाक, you do need, you just need to write down the entries जो भी आपको काम दिया जा रहा है आपके सीनियर के द्वारा, that's it. It is a very very simple job, there is no training required in this. But हाँ, फिर भी जब भी आप कोई मिनिस्ट्री ज्वाइन करते हैं आपको ट्रेनिंग पीरियड पे भेजा जाता है। बट यूजुअली वो ट्रेनिंग पीरियड पे जाने से पहले ही कोई बंदा अगर एम टी एस ज्वाइन करता है तो उससे पहले ही वो दूसरी जॉब पे लग जाता है, क्योंकि as we know our government, उसके अंदर क्या रहता है कि आपके जो ट्रेनिंग, अ, जो होता है आपका वो काफ़ी टाइम पीरियड बाद आता है। अगर आपने आज ज्वाइन किया है तो हो सकता है कि आपके ट्रेनिंग का कॉल दो साल या तीन साल या चार साल बाद आएगा। तो दो तीन चार साल तक तो कोई रुकता ही नहीं है यहाँ पे, सब लोग आगे आगे बढ़ जाते हैं। यूजुअली जो ट्रेंड देखा गया तो ट्रेनिंग पीरियड में हार्डली बहुत दो कम ही लोग जा पाते हैं। ट्रेनिंग पीरियड आपका चलता है वो ऑलमोस्ट शायद वन वीक या टू वीक का रहता है। उसके अंदर आपको सिखाया जाता है कि प्रॉपरली आपको डाक डिस्पैच कैसे करना है, या कौन सी डिस्ट्रॉय करने वाली डाक है, या कौन सा आपको कैसे तरीके से आपको ऑफिस वर्क हैंडल करना है, ये सब एज सच। तो एंड then फिर आप एक आपको एक स्टडी टूर पे भी लिया जाता है आपकी ट्रेनिंग कंप्लीशन के बाद। खैर, it is just a formality. This is point number three and it is very very important, no training. Now coming towards point number four, that is no workload. This plays a very important role at all. मतलब if you go and join any office, तो अगर आपके पास वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा रहता है, तो अगर आपने आगे पढ़ना है या बढ़ना है या कुछ भी करना है आपने, तो अगर आपके ऊपर वर्कलोड रहेगा तो आप आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए ये पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, नो वर्कलोड। एसएससी के द्वारा ये निकाली गई एमटीएस की जो वैकेंसी है ये काफ़ी सही है, मतलब इसके अंदर कोई वर्कलोड ही नहीं है यार। आपने खाली सिंपली जाना है, थोड़े बहुत काम करने हैं, आपको इनफ टाइम मिल जाएगा अपने स्टडीज़ के लिए, अगर आपको आगे फ्यूचर में कुछ करना है तो। और जिन बंदों को नहीं करना है उनकी तो मौज है यार, <laughs> मतलब कुछ करना नहीं है आपने, कोई वर्कलोड नहीं है, आप जाओ आ जाओ, that's it. खैर आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर अगले नेक्स्ट की तरफ, that is your dress allowance. एक इंपॉर्टेंट बात रहती है, कुछ ग्रेड पेज रहते हैं, जैसे एटीन हंड्रेड ग्रेड पेज है for M T S, nineteen hundred is for J S A और L D C if you say. उससे ऊपर अगर आप बढ़ते हैं अट्ठाईस सौ, अट्ठाईस सौ के बाद सीधा बयालीस सौ, जो बयालीस सौ ग्रेड पे तक की नौकरियां जो होती हैं उनके अंदर आपको ड्रेस अलाउंस दिया जाता है। ड्रेस अलाउंस बेसिकली साल में एक बार दिया जाता है, ये आपको कपड़े खरीदने के लिए देती है सरकार। ये पाँच हज़ार रुपये का होता है साल में एक बार जो आपको मिलता है। एम टी एस का ग्रेड पे बयालीस सौ से कम रहता है, इसलिए एम टी एस हो या एल डी सी हो या यू डी सी हो, इन तीनों पोस्ट को ड्रेस अलाउंस दिया जाता है साल में जुलाई के स्टार्टिंग में, वो पाँच हज़ार रुपये का भत्ता मिलता है आपको। तो ये इसका एक और बेनिफिट मिल जाता है। ये मुझे जॉब को ज्वाइन करने के बाद पता लगा था, और बाकी जो पॉइंट्स हैं वो मुझे पहले पता थे थोड़े से कि इसमें कोई ट्रेनिंग नहीं है, तो इसलिए वो एक मेजर रोल प्ले कर रहा था कि इसमें कुछ ऐसा सीखने का नहीं है, तो मोर देन इनफ टाइम मिल जाएगा।
Now x next point की तरफ आते हैं, that is good salary to manage your expense. So अगर आप किसी के ऊपर भी लोड नहीं बनना चाहते, आप अपनी सारी चीज़ें खुद मैनेज करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल कि आपको आगे स्टडी करना है, आपको आगे सीजीएल निकालना है और कोई ग्रुप पे एग्ज़ाम निकालना है, तो आपको अपने एक्सपेंसेस मैनेज करने के लिए गुड सैलरी मिल जाती है। आपको किसी और पे डिपेंड होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। Good salary to manage your own expenses, you will become self independent at a very young age. आपने खाली सिंगल एग्ज़ाम दिया है, इसके अंदर कोई ट्रेनिंग भी नहीं है, आपको गुड सैलरी मिल रही है, अपने मैनेज एक्सपेंसेस मैनेज कर सकते हैं, आपको टाइम मिल रहा है स्टडी के लिए। What else you need to succeed in life, that's it. अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं इसमें, that is enough time to prepare for more exam. ये पॉइंट बार बार घूम फिर कर आ रहा है, मेन मोटो ही यही है इसके अंदर, enough time to prepare for exam. कोई ट्रेनिंग नहीं है तो भी आपको इनफ टाइम मिल रहा है। तो कुल मिला के जो मेन कंक्लूजन निकलता है that is your time. आपको इस ये इस पोस्ट में टाइम मिल जाता है। Time is money and time management is also very very important. आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल जाएगा इसके अंदर प्रिपेयर करने के लिए। अगर आप गए हैं, मान लें आपका दिन शुरू या ऑफिस शुरू होता है साढ़े नौ बजे के आसपास, आपको एक डाक मिली या दो तीन डाक मिली, तो आपने वो डिस्पैच कर दिया, आपने एंट्रीज कर दी, कुछ और सीनियर ने काम दिया, आपने वो कर दिया, and then after that you are free, you have enough time to prepare for higher exams. Higher, I mean if you are preparing for CHSL, CGL, depending upon your caliber and your determination, what you want to achieve in life, you can take MTS as a pit. Pit means when you, when you are racing in a formula track, you rest there for a time period, so to you up re-energize yourself. So maybe not exactly re-energize, basically you can stay here for a time being if you want to be a self-independent kid and don't want to depend on anyone else and man want to manage your own expenses. तो आपको इनफ टाइम मिल जाएगा इसके अंदर। अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं अपने, that is your holidays. These play a very important role. आपको हॉलीडे मिलती हैं या नहीं मिलती हैं? जी हाँ, आपको एक जित कोई भी सेंट्रल Government Employee होता है उसकी जितनी आपको हॉलीडे दी जाती हैं, इसमें कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है। आपको अर्न लीव्स दी जाती हैं, आपको कैजुअल लीव दी जाती है, आपको मेडिकल लीव दी जाती है, आपको रिस्ट्रिक्टेड हॉलीडेज़ भी मिलती हैं। ये चार तरह की हॉलीडेज़ गवर्नमेंट देती है। इसके अलावा साथ ही साथ आपको पैटर्निटी, मैटरनिटी या चाइल्ड लीव मिल दी जाती है और साथ ही साथ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव भी होती हैं। इन सारी लीव्स के बारे में मैं आपको अलग से एक वीडियो में बताऊंगा कि किस किस तरह की लीव्स होती है और आपको कितनी लीव मिलती है। अंदाजे के लिए थोड़ा जान लीजिए कि हर छः महीने में आपको पंद्रह ई एल मिल जाती हैं, टोटल साल के आपको आठ सी एल मिलती हैं, दस मेडिकल लीव मिल जाती हैं, दो आर एच मिल जाती हैं। तो मोटी मोटी सी ये लगभग चालीस पचास के बीच तो ये छुट्टियाँ हो गई, बाकी अलग और छुट्टियाँ होती हैं। तो इसमें भी आप एग्ज़ाम देने के लिए आराम से you can avail your holidays.
Saturday Sunday off. So अगर आपकी मिनिस्ट्री के अंदर लोकेशन हो जाती है तो usually ministries have Saturday and Sunday as off. तो अगर आपके पास सैटरडे संडे ऑफ है तो आपके पास और टाइम हो जाता है प्रिपेयर करने के लिए। आप वीकेंड पे अपनी क्लास लगा सकते हैं या आप वीकेंड पे चाहें तो अपने मॉक टेस्ट दे सकते हैं, तो आपको इनफ टाइम मिल जाएगा। तो कुल मिला के घूम फिर के वही बात आती है, you become self independent and you have enough time. Now coming towards the closure of this video, this is the most epic picture which I found on internet. Working pressure. For example, if you got selected in CHSL and आप डाटा एंट्री ऑपरेटर बन जाते हैं या लोअर डिवीजन क्लर्क या पोस्टल असिस्टेंट, तो they have a very hectic schedule. Let me tell you, postal assistant का शेड्यूल बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक हो रहता है, उनका मंडे टू सैटरडे वर्किंग रहता है, you don't get enough time to prepare. But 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 if you give this exam MTS 1, then you have a very very work less workload. You just need to entry the डाक and just need to dispatch it, that's it. And और कोई फाइल वर्क मिल जाएगा या और भी कुछ काम मिल सकते हैं, ऑफिस पर डिपेंड करता है। बट एक पोस्टल असिस्टेंट के comparatively you will have very very less workload. Less workload means less pressure on mind, means more time you could prepare for more higher exams. So that this main conclusion यही निकलता है। तो यही थे मेरी तरफ से बेनिफिट्स इस वीडियो के अंदर आपके लिए। तो वीडियो को कंपाइल करते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं। तो वीडियो से कंक्लूजन क्या निकला है बेनिफिट से? बेनिफिट से कंक्लूजन ये निकला है कि आप बहुत ही मिनिमल क्वालिफिकेशन पे आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। सिंगल पेपर एग्जाम रहेगा यार आपका, एक बार बस सिंगल एग्जाम देना है, ज़्यादा वेट नहीं करना है आपने। सेकंड वाला खाली क्वालिफाइंग इन नेचर है, वो देकर आ गए and just you need to wait for a final merit list. उसके बाद बस आपने आगे आगे प्रिपेयर करिए, आपकी जॉब लग जाए, then you have enough time. There is no as such high tech training you require to do this job. So there will be very very less workload as compared to other post, if I talk about postal assistant especially. And then you also get holidays, your Saturday Sundays off, you get enough time. Time if you get and you have very very less workload, then you could prepare for higher exams. तो मेन कंक्लूजन यही निकल कर आता है कि हाँ, मतलब अगर आप if you feel like that you could go more higher, and if you also feel like कि आपको यहीं पे स्टे करना है तो भी आप कर सकते हैं, there is no problem in this. अगर आप प्राइवेट के अंदर जाके if you are going for a salary of 30,000 and वहाँ पर आपको छुट्टियाँ भी नहीं मिलती, सारी चीज़ें नहीं मिल पाती, बेनिफिट्स वगैरह, उससे बेहतर आप ये लें। और हाँ, एक बेनिफिट और है, that is your CGHS card. आपको गवर्नमेंट की तरफ से हेल्थ स्कीम मिल जाती है, आप अवेल कर सकते हैं उसे। ये तो खैर एक Government Employee को, हर, हर एक Government Employee को मिलता है, ये साथ ही साथ एमटीएस को भी मिलता है आपका CGHS वाला Government Employee. And plus you get your savings done, जो गवर्नमेंट आपका न्यू पेंशन स्कीम के तहत काटती है वो आपका ऐड ऑन होता रहता है, होता रहता है। फिर वो नेक्स्ट जॉब में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर वो फॉरवर्ड भी हो जाता है।
एंड ये सारी बातें हैं, अलग से किसी वीडियो में शेयर करूँगा आपसे मैं, हॉलीडेज़ के बारे में, आपकी एनपीएस के बारे में, और भी कई सारे बेनिफिट्स जो मिलते हैं हमें डिफरेंट डिफरेंट वीडियो में I will share it. So benefits वाली वीडियो में यही था मेरी तरफ से। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना है दोस्त, and if you want to stay connected with me then subscribe भी कर देना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। एंड इफ़ यू स्टिल अगर कभी कोई डाउट रह जाए तो please write down in the comment section. And M T S two zero two one का रिजल्ट एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट मंथ आ जाएगा, ऐसा कह रहे हैं, तो let's just wait for it, cross your fingers. And C G L का पैटर्न भी चेंज हो गया, उसके बारे में भी प्रिपेयर करना शुरू कर दीजिए। And don't ever ever give up, बस यही कहना चाहूँगा इस वीडियो में। And if you want to follow me, मेरा सेम नेम है द Sarkari Guy के नाम से इंस्टाग्राम पे, तो आप चाहे तो वहाँ फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका। सो, यही था इस वीडियो में मेरे साथ। और इस वीडियो का टारगेट रख लेते हैं कितने का यार, लास्ट वाली वीडियो के अंदर हज़ार का था, इसके अंदर पंद्रह सौ का रख लेते हैं। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना। पंद्रह सौ वीडियो का शायद ही किसी ने इतने सारे बेनिफिट यार ऐसे कंपाइल करके बताए होंगे आज से पहले ऐसे प्रेजेंटेशन के लिए। तो अगर आपको ये मेरा वे पसंद आए तो ये भी कमेंट कर देना, आपको सही लग रहा है नहीं लग रहा, और क्या और मुझे क्या चेंज करने चाहिए अपनी वीडियोज़ के अंदर जिससे कि आपको और मस्त मतलब एकदम मज़ा आ जाए देखने में, तो वो भी लिख देना क्या क्या ऐड ऑन मुझे करना चाहिए। सो, चलिए वीडियो को अंत, इसका वीडियो को अंत करते हैं इसी के साथ। This is your the Sarkari guy, not just an government employee. Bye bye, take care guys.